काश मैं भी ऐसा कर सकता तुम क्या कर सकते नो बता ये स्लोट्स है स्लोट्स पूरे दिन पड़े रहते हैं और लटके रहते हैं और कुछ काम नहीं करते हैं काश मैं भी ऐसा करता पर असलियत में तुम मुझे बहुत काम करना पड़ता है डोरी मौन तुमने अपना होंबग किया, उठो अपना कमरा साफ करो, और फिर जाके नहा लेना घर पर भी और स्कूल पर भी मुझे कुई नो कोई काम बोलते ही रहते हैं काश में एक स्लॉट बन जाता और पूरे दिन ऐसे लटका रहता यहां मुसीबत है तो फिर तुम्हें एक बार स्लॉट बन कर देखी लो स्लॉट सूट अन पर्च अगर मैंने ये पहन लिया तुम्हें स्लॉट बन जाओंगा हां, सब लोग तुम्हें एक स्लॉट ही समझेंगे और इसे पहनने के बाद तुम आजसी बनोगे तो कोई तुमसे कुछ नहीं कहेगा कमाल है मैं तुम्हें तुम्हें बन गया हूँ अब तुम जहां भी जाओगे तुम्हारे लेक टहनी अपने आप आ जाएगी नोबिता शुक्रिया ठीक है सुनो नोबिता अब तुम दिल खोल कर एक स्लॉट की जिन्दुगी के मैसे लो क्योंकि मुझे अच्छी तरह पता है कि तुम जल्दी पूर हो जाओगे नोबिता तुमने सारा गर का काम किया या नहीं हाँ नोबिता यह स्लॉट है क्या अरे मैं तु भूली गया था अच्छा तुम आज स्लॉट हो कोई बात नहीं आराम करो डोरेमान मैं यहा हूँ क्या तुम आज यह कमड़ा साफ कर लोगे क्या सब मुझे करना होगा हाँ वैसे भी तुमें ही करना पड़ेगा क्योंकि आज नोबिता तो स्लॉट है मैं नीचे जाकर तुम लोगों के लिए स्नाक बनाती हूँ ठीक है अच्छे से काम करना मैं नीचे जाकर स्नाक खा कर आता हूँ तो मैं जो मन में आये वो करो मैं से सत्का हूँ तो वो तो सफाय कभी करता ही नहीं था कि यहां सब तुछ भेला हुआ है मुझे करना पड़ रहा है क्या तुम आपी भी यही पर हो हाँ हाँ अराम-अराम से जाओंगा क्या तुम सच में स्नाक्स नहीं खाना चाहते नो बता अगर तुम चाहो तो अपना सूट अतार सकते हो नो बता और तुम ही यह भी करना होगा मैं भग्या हूँ उसकी वज़े से मुझे सारे काम करने पड़ रहे है दिना के लिए शुक्रिया माम मेरी इतनी मदद करने के लिए शुक्रिया डोरिमॉन क्या तुम प्लीज यह खाना नो बता के कमरे तक ले जाओगे क्या यह लो यह रहा तुमारा खाना अरे इसमें तो बहुत सारे नूडल्स हैं हाँ बस यह नूडल्स ठंडे हो गए हैं क्यों आप तुम अपना सूट उतार दो इतना अलस्पन भी अच्छा नहीं है नहीं बिल्कुल भी नहीं गुद मॉर्निंग अहां अरे नो बिता वो बिता कंदे ही खील रहा है मैंने कर दिखाया जादर लोग इस सूट को पहन कर परिशान हो जाते हैं और उसे उतार देते हैं बताओ तुम इतनी देर तक कैसे पहने हुए हो इसे नो बिता मैं इसे पूरी जिन्दगी आराम से पहन सकता हूँ सच में क्या इस सूट को देना मेरी सबसे बड़ी गलती थी मुझे सोचना चाहिए था तुम नो बिता हो कोई आम इंसान नहीं ठीक है मैं सूल जा रहा हूँ बाई हाँ जाओ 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 हाई शिजुका कैसी हो नो बिता क्ये तुम चलो साथ में स्कूल चले अच्छा ठीक है आज का मौसम तो बहुत सुहाना है हाँ है तो जियान धीरे चलो जल्दी चलो हम लेट हो रहे है माप करना मुझे धेर हो रहे है लोगों को न जाने किस बात की जल्दी है स्कूल तो सच में बहुत दूर है बिल्लिया तो काफी तेज चलती है शीटिया भी आज मुझसे काफी तेज चल रही है मुझे लगता है ये कीड़ा तो अपने लिए सर्दियों की तयारी कर रहा है ध्यान से देखो तो पता चलता है ये सब कितनी मैनद करते है पता नियनो बिता स्कूल गया भी हो गया नहीं लगता तो नहीं है वो अभी यहीं पर है अब तो दो पहर भी हो गई है जाओ अरे डूरी मोट तब स्कूल क्यों नहीं चले जाते है जाओ हाँ तो अब मैं किताब पढ़ने के लिए किसको बुलाओं नौबिता ये बहुत अच्छी बात है कि एक स्कूल आए हो चलो अपनी बुक खोलो और एक प्रेस्ट पढ़ो ठीक है पेज नमबर 62 खोलो ठीक है सर पेज वान पेज टू पेज थ्री पेज सिक्स्टीन फॉर्टी फॉर्टी ये बहुत हो गया नौबिता ठीक है तो बच्छों जैसा कि मैंने तुम्हे पहले कहा था कि तुम्हारे एक टीचर तुमसे बात करना चाहते है तुमसे बिलना चाहते है तो इसने कल देर मत करना जल्दी आजाना ठीक है समझ गए तो जाने से पहले सबको बाई बाई करो ठीक है बाई बाई डीजर बाई बाई ओटी के बाद क्या आता है नोबिका क्लास खत्म हो गई है क्या सच में चलो देरे देरे वापस घर चलते है हम माप करना लेकिन मुझे प्यानो क्लास के लिए जाना है देर हो जाएगी न अच्छा तो ये बात है कोई बात नहीं मुझे तुमारी लिए बहुत बुरा लग रहा है तुम एक स्लॉट हो इसलिए आलज़ करने पर भी तुमे कोई कुछ नहीं कहता ऐसी बात है तो तुम भी स्लॉट सूट पहने होगे बहुत आराम दायक है सुनियो ये सब बेकार की चीज़ों के लिए मेरे पास वक नहीं मुझे भी बहुत सारा काम है लगता है आज सबको कुछ नो कुछ काम है ये तो वही कीडा है जो मुझे सुबह दिखा ये तो वही चीटिया है अरे तुम यहां क्या कर रहे हो अरे नहीं, आप यहाँ समभल कर आईएगा यहाँ एक कीड़ा सो रहा है कीड़ा? वहाँ चीटिया है ध्यान से मुझे माफ कीजिएगा अगली बार आप इस चीज का ध्यान रखेगा यह लोग सर्दियों के लिए तयारी कर रहे हैं बहुत मेहनत कर रहे हैं यह लोग अरे शिजुका तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? डैट फाइल बोल रहे हैं बस वही पहुचाने उनके आफिस जा रही हूँ क्या? पर तुमने आज के लिए बहुत जादा काम नहीं कर लिया है हाँ लेकिन अभी मैं थोड़े जल्दी में हूँ लगता है जल्दी में है मुझे पता नहीं शिजुका ठीक होगी या नहीं मुझे बहुत ठकान हो रहे है काश आज मुझे प्यानो प्रैक्तिस के लिए ना जाना पड़े तो तुम्हें ऐसा ही करना चाहिए नोबिता कभी कभी रुक कर आराम भी करना चाहिए शिजुका अच्छा लगता है पर नोबिता कुछ दिनों में मेरे प्यानों का शो भी है अगर तुम स्लॉट सूट पहनती हो तो तुम बिना किसी मुसीवत के आराम से जी सकती हो क्या तुम कोशिश करना चाहोगी यह मुझे पर कैसा लग रहा है हाँ हाँ यह तो तुम पर बहुत जच रहा है चलो अपसे अच्छे से पहन लो मुझे लग रहा है कि मैं जैसे असली स्लाट बन गई हूँ इसके साथ तुम जितना भी चाहो उतना आलसी हो सकती हो लेकिन किस तरह का आलसी पन अरे तुम बैटकर आसमान को देख सकती हो और सीन दिन तक तो तुम सारे तारे गिन ही लोगी कोई कुछ नहीं कहेगा क्यों न तुम अभी सो जाओ और कल आराम से उठो मैं ऐसा नहीं कर सकती हूँ ऐसा करना मेरे लिए मुश्किल होगा अच्छा तो मैं प्यानो प्रैक्टिस के लिए जा रही हूँ अरे नहीं शिजुका सुनो यह तो बहुत अजीब है समझ नहीं आता कि कोई अराम दे जिन्दगी को मना क्यों करेगा भला मुझे लगता है पूरी दुनिया में ऐसा सिर्फ तुम्हें ही लगता होगा नूबिता अब तुम इसका इस्तेमाल कभी मत करना अरे नहीं मुझे यह चाहिए डोरी मॉन लीज मुझे यह वापस दे दो इस दे दो बिल्कुल नहीं मैं कुछ दिन और रखना चाहता हूँ प्लीज मुझे इस लॉट सूट वापस दे दो डोरी मॉन प्लीज बिल्कुल नहीं यह तुम्हारे आलस करने की सजा है तुम्हें तो खूब सारी डाट भी मिलनी चाहिए लो बिता क्या तुम्हें पता है अब क्या वक्त हुआ है माफ कर दीजिये सर आज तुम सबसे मिलने के लिए जो आ रहे हैं वो एक अंतराश्ट्र एवोर्ड जीत चुके बायलोजी के टीचर है तो जाओ चुप चाप अपनी सीट पर बैठ जाओ जाओ चीक है बच्चो आओ तुम सबको मिलवाता हूँ तो ये है मिस्टर अरे अरे ये तो वही है जिनसे में कल मिला था अच्छा तो तुम इसी स्कूल में बढ़ते हो चाप आप इसे जानते हैं सर हाँ हाँ ये आजकल के बच्चों जैसा नहीं है ये प्रक्रती को बहुत करीब से देखता है और छोटी छोटी चीजों से खुश हो जाता है ये बच्चा इतनी छोटी उमर में बहुत ही अच्छा है डाट पढ़ने की जगा उसकी तारीफ हो रही है ऐसा कैसे हो गया मैं आज सबको अपने बच्चपन के बारे में बताऊंगा जब मैं एक छोटा बच्चा था तो मैं भी नौविता की तरहां ही था बिलकुल मुझे भी पेड़ पौदे बहुत पसंद है क्या आप सच कह रहे हैं हाँ बिलकुल आज कर लोग कितनी महनत करते हैं कितना काम करते हैं और स्कूलों में भी कितना होमवर्ग मिलता है पर नौविता इन सब चीजों के लिए वक्त निकाल कर उनको देखता है नौविता तुम बिलकुल ऐसे ही करते रहना ठीक है पर इस सब के साथ अपना होमवर्ग करना भी बहुत जरूरी है क्या तुमें कुछ समझ में आया नौविता समझ गया अपना होमवर्ग करना है